नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Swami Vivekanand Competition Centre Jhunjhunu के ऑनलाइन क्लास में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, मैं महेश कुलेरी आपके सामने ज्योग्राफी से संबंधित जो भारत के भूगोल के महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वो लेकर उपस्थित हूँ। ये जो प्रश्न है दोस्तों, आने वाली और इससे पहले जो एग्जाम हुई थी उन सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों के रूप में माने जाते हैं। यानी ये जो प्रश्न आपके सामने जो आएंगे वो नेक्स्ट जो आने वाली 2022 में जो महत्वपूर्ण एग्जाम है और जहां भारत का भूगोल ज्योग्राफी जो है वो जहां पे होगी वहां के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न क्या किए जा रहे हैं, माने जा रहे हैं। और कहीं ना कहीं पुराने जो एग्जाम हैं उनमें भी ये जो प्रश्न है ये पूछे। तो हमारा जो आज का जो टॉपिक है वो भारत के महत्वपूर्ण जो प्रश्न है उस पर। और इसके साथ ही जो पहला प्रश्न है दोस्तों वो है कर्क रेखा किस राज्य से होकर गुजरते है। यानी दोस्तों कर्क रेखा जो है वो भारत के मध्यवर्ती भाग से होकर गुजरती है। और हम बात करते हैं कि कर्क रेखा भारत के मध्यवर्ती भाग से होकर गुजरती है, ये भारत के कौन-कौन से राज्यों से होकर क्या करती है, गुजरती है। ये जो बात है ये हमें क्या करनी है, याद रखनी है। और जैसे हम बात करते हैं कर्क रेखा की, तो आपके सामने मैं मैप बना रहा हूँ। कर्क रेखा भारत के कौन-कौन से राज्यों से होकर गुजरती है ये हमें क्या करना है, याद रखना है। तो दोस्तों पहला ऑप्शन है उड़ीसा और दूसरा जो ऑप्शन है वो है बिहार, झारखंड, तीसरा उत्तर प्रदेश और चौथा है आंध्र प्रदेश। दोस्तों ये रही कर्क रेखा और मैंने यहाँ से गुजार दी है। और आप लोगों के लिए सामने जो है पहला जो राज्य है वो है गुजरात, गुजरात से होकर, दूसरा राजस्थान, तीसरा मध्य प्रदेश, चौथा हम बात करते हैं छत्तीसगढ़, पांचवा झारखंड, छठा पश्चिम बंगाल, सातवां त्रिपुरा और आठवां जो है वो मिजोरम। यहाँ से होकर जो है वो कर्क रेखा गुजरती है। कर्क रेखा के दक्षिण का जो हिस्सा है वो उष्णकटिबंध और कर्क रेखा का उत्तर का जो हिस्सा है वो शीतोष्ण कटिबंध में माना जाता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन आएगा दोस्तों ये बिहार नहीं, ऑप्शन जो होगा वो कौन सा होगा, झारखंड। यानी बिहार से अलग होकर क्या बना, झारखंड बना है। दूसरा हम बात करते हैं दोस्तों कि आंध्र प्रदेश जो है ये भारत में तटीय रेखा रखने वाला राज्य है। तटीय रेखा रखने वाले जो राज्य हैं उनमें गुजरात, गुजरात के बाद में महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद में गोवा गोवा के बाद में कर्नाटक, कर्नाटक के बाद में केरल, केरल के बाद में तमिलनाडु, तमिलनाडु के बाद में आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बाद उड़ीसा, उड़ीसा के बाद में पश्चिम बंगाल। ये जो है ये भारत में तटीय सीमा रखते हैं। और आप सबको पता है तटीय सीमा सर्वाधिक की बात करें तो गुजरात, दूसरे नंबर पर बात करेंगे तो हमारा दक्षिणी जो हिस्सा है वो तमिलनाडु है, तमिलनाडु के बाद में आंध्र प्रदेश। तो ये जो है ये सर्वाधिक लंबी तटीय सीमा रखते हैं। नेक्स्ट जो प्रश्न है दोस्तों वो है नीचे दिए गए जम्मू कश्मीर के मानचित्र की जांच कीजिए। और आपके सामने एक नंबर है पर्वत श्रेणी, दो नंबर पर्वत श्रेणी, तीन नंबर पर्वत श्रेणी और चार नंबर पर्वत श्रेणी। यानी ये क्रम में पहले नंबर पर कौन सी है, यानी उत्तर से दक्षिण जो क्रम है वो बताना। आज के एग्जाम में या हमके आजकल जो एग्जाम हो रहे हैं दोस्तों उनमें ये जो प्रश्न है ये सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न मानते हैं। तो दोस्तों अगर मैं बात करूँ कि सार सबसे उत्तर, देखो पहला ऑप्शन जो है लद्दाख, जास्कर, काराकोरम और पीर पंजाल। दूसरा है काराकोरम, पीर पंजाल, जास्कर और लद्दाख। चौथा है काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल और पांचवा लद्दाख, पीर पंजाल, काराकोरम और जास्कर। अभी बात करते हैं कि भारत के सबसे उत्तर में ये जो है पर्वत श्रेणी इसका नाम है काराकोरम। तो जहां पे सबसे पहले काराकोरम होगा उत्तर वही होगा। तो ये ऑप्शन ये नहीं है, काराकोरम दो में है और ये भी नहीं। तो आपके सामने दो ऑप्शन है दोस्तों। काराकोरम पर्वत श्रेणी में यहाँ पे भारत की सबसे ऊंची जो है वो पर्वत चोटी पाई जाती है जिसका नाम है के टू। के टू या गोडविन आस्टिंग जो है, गोडविन आस्टिंग जो है वो भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। किस श्रेणी में? तो हम कहते हैं काराकोरम पर्वत श्रेणी में। अगर हिमालय की बात करते हैं दोस्तों, हिमालय में भारत की सबसे ऊंची चोटी जो है वो कंचनजंगा है, सिक्किम राज्य में, नेपाल और सिक्किम के। और ये भारत की सबसे ऊंची चोटी है वो के टू है, गोडविन आस्टिंग। और ऊंचाई आपको याद रखनी है 8611 मीटर। दोस्तों पहला काराकोरम, काराकोरम के बाद में ये जो पर्वत श्रेणी है ये है लद्दाख। कौन सी है? लद्दाख। काराकोरम के बाद में लद्दाख, लद्दाख के बाद में आप सबको पता है काराकोरम के बाद पीर पंजाल है। तो हमें याद रखना है कि सही ऑप्शन जो है वो क्या है, काराकोरम। काराकोरम के बाद में लद्दाख, लद्दाख के बाद में जांस्कर। और इन तीनों पर्वत श्रेणियों को ट्रांस हिमालय कहा जाता है। यानी काराकोरम, लद्दाख और जास्कर को क्या कहा जाता है? ट्रांस हिमालय कहा जाता है। ट्रांस का अर्थ होता है इस दुनिया का नहीं, यानी हिमालय का हिस्सा नहीं है। और जो पीर पंजाल है ये मध्य हिमालय का हिस्सा है। तो ये जो है ये क्या है? पीर पंजाल।
पीर पंजाल दर्रा। तो ये जो है दोस्तों ये कौन से हिमालय का? मध्य हिमालय का है। तो पीर पंजाल मध्य हिमालय और ऊपर से हम बात करें काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और हम कहते हैं पीर पंजाल श्रेणी। ये क्रम जो है ये भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में अवस्थित है, जम्मू कश्मीर हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि भारतीय मानक समय की देशांतर रेखा साढ़े बयासी डिग्री किस नगर से होकर गुजरते हैं। दोस्तों अभी हम बात कर रहे हैं कि साढ़े बयासी डिग्री जो देशांतर रेखा है वो भारत की मानक देशांतर रेखा है, यानी मानी गई रेखा है। और ये साढ़े बयासी डिग्री देशांतर रेखा जो है वो भारत को दो भागों में विभाजित करती है। और हम कहते हैं ये जो है ये इलाहाबाद के, इलाहाबाद, इलाहाबाद कहाँ पे? इलाहाबाद से होकर गुजरते। इलाहाबाद में हम कहते हैं मिर्जापुर, मिर्जापुर और मिर्जापुर में भी जो स्थान है वो नैनी, नैनी यूपी। हम कहते हैं इलाहाबाद, मिर्जापुर और नैनी नामक स्थान से ये मानक देशांतर रेखा ये क्या करते हैं गुजरे, इसी को आधार मानकर भारत में समय जो है वो निर्धारित करता है। हम कहते हैं कि ये इलाहाबाद से गुजरते हैं। और ग्रीनविच रेखा, ये जो ग्रीनविच रेखा दोस्तों हम कहते हैं ग्रीनविच रेखा जो लंदन ब्रिटेन से होकर गुजरती है, जो जीरो डिग्री देशांतर रेखा है, इससे साढ़े बयासी डिग्री पूर्व में। और हम कहते हैं भारत का जो समय है वो साढ़े पांच घंटे क्या है आगे, ग्रीनविच से भारत का जो समय वो साढ़े पांच घंटे आगे है। और इसलिए ये जो है ये इलाहाबाद, मिर्जापुर, नैनी नामक स्थान से होकर गुजरता है। सही उत्तर जो होगा वो इलाहाबाद होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि भारत का सुदूरतम दक्षिणतम बिंदु है। दोस्तों अगर मुख्य भूमि की बात करते हैं तो भारत की मुख्य भूमि का जो बिंदु है ये मैं यहाँ पे आपको मुख्य भूमि की बात करें तो दोस्तों कन्याकुमारी। अगर सुदूरतम बात करें तो यहाँ पे है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, और अंडमान निकोबार द्वीप समूह छह डिग्री चार मिनट, और यहाँ पे है इंदिरा पॉइंट। अंडमान मुख्य भूमि में तमिलनाडु में कन्याकुमारी। तो हमारा भारत का सुदूरतम दक्षिणतम बिंदु है, तो सुदूरतम आएगा तो कन्याकुमारी नहीं, मुख्य भूमि की बात करेंगे तो कन्याकुमारी। तो यहाँ पे जो होगा वो इंदिरा पॉइंट है, और इंदिरा पॉइंट जो है इसे दो नामों से और जाना जाता था। पहले एक कहा जाता था पिगमेलियन पॉइंट और दूसरा है पार्सन पॉइंट। पिगमेलियन पॉइंट व पार्सन पॉइंट जो इंदिरा पॉइंट का ही प्राचीन समय में नाम थे। इंदिरा पॉइंट कहाँ पे है? तुम कहते हैं अंडमान निकोबार द्वीप समूह का छह डिग्री चार मिनट दक्षिण अक्षांश, जबकि कन्याकुमारी जो है वो आठ डिग्री और चार मिनट उत्तरी अक्षांश पर क्या है, अवस्थित है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? दोस्तों यहाँ पे जो बात की जा रही है वो दर्रों की की जा रही है। अगर हम बात करें नाथुला दर्रा, नाथुला दर्रा कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश दे रखा है। लिपुलेख दर्रा हम कहते हैं उत्तराखंड दे रखा है। रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश दे रखा है और पालघाट दर्रा है केरल में। तो दोस्तों अगर हम बात करें नाथुला दर्रा जो है वो भारत के अरुणाचल प्रदेश में नहीं है। नाथुला दर्रा जो है वो भारत के सिक्किम राज्य में। कौन से राज्य में? सिक्किम राज्य में। और आप सबको पता है कि नाथुला जो दर्रा है इस दर्रे से होकर हम जो है वो कैलाश मानसरोवर, कैलाश मानसरोवर की यात्रा करते हैं। यानी पहले तो उत्तराखंड के जो दर्रे थे उन्हीं से जो है कैलाश मानसरोवर की यात्रा की जाती थी, लेकिन हाल फिलहाल में चीन सरकार ने जो है वो सिक्किम में स्थित सामरिक दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण जो दर्रा नाथुला, इसे भी जो है वो व्यापार के लिए और धार्मिक दृष्टि से इसे खोल दिया गया और इसलिए ये जो दर्रा है ये कंपटीशन एग्जाम में पूछा जा रहा है। देखो उत्तराखंड के जो दर्रे हैं वो माना, नीति, लिपुलेख, मुख्य रूप से ये जो दर्रे हैं ये कहाँ पे है? उत्तराखंड में। इनसे कैलाश मानसरोवर की यात्रा की जाती थी पहले, आज भी की जाती है। पैदल यात्री मुख्य रूप से इन्हीं दर्रों से होकर कैलाश मानसरोवर की यात्रा करते हैं। लेकिन सिक्किम का ये जो दर्रा है ये छोटे वाहनों के लिए भी क्या है, महत्वपूर्ण। दूसरा लिपुलेख कहाँ पे है? उत्तराखंड में। तीसरा हम बात करते हैं रोहतांग दर्रा कहाँ पे? हिमाचल में। पालघाट केरल में, थालघाट पालघाट केरल में, सिनकोटा जो है वो कहाँ पे? केरल में है। तो दोस्तों निम्नलिखित कौन सा सुमेलित नहीं है? तो उत्तर कौन सा होगा? ये होगा। और सही क्या है, नाथुला दर्रा किस राज्य में? सिक्किम राज्य में है। दूसरा निम्नलिखित में सही क्रम क्या है? दोस्तों अभी हमने बात की है कि भारत में, या ये भारत के साथ साथ विश्व की भी है कि सही क्रम क्या है, तो आप सबको पता है दोस्तों गोडविन ऑस्टिन यानी इसी का नाम है के टू, ऊंचाई कितनी है? आठ हजार छह सौ ग्यारह मीटर। कंचनजंगा आठ हजार पाँच सौ अट्ठानवे मीटर, कहाँ पे है? तो हम कहते हैं सिक्किम में।
माउंट एवरेस्ट आठ हजार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट दो मीटर। तो अब अब अगर क्रम की बात करें तो पहला माउंट एवरेस्ट आएगा, दूसरा गॉडविन ऑस्टिन और तीसरा कंचनजंगा। तो उत्तर तो यही है। अगर इसी प्रश्न को थोड़ा घुमा दें और कहें हिमालय में, तो गॉडविन ऑस्टिन जो है वो किस में आएगा? हम कहते हैं ट्रांस हिमालय में आएगा। किस में आएगा? ट्रांस हिमालय में आएगा। यानी ये ट्रांस हिमालय की है और कंचनजंगा माउंट एवरेस्ट जो है वो महान हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट नेपाल और चीन की सीमा पर अवस्थित। भारत की सबसे ऊंची चोटी गॉडविन ऑस्टिन, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा। तो ये जो है ये आपको याद रखना। नेक्स्ट जो प्रश्न की बात करें वो है नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है। तो दोस्तों नर्मदा और ताप्ती नदियों के मध्य जो है वो कौन सा पर्वत स्थित है? दोस्तों अब हमने कर दी नर्मदा और ये ताप्ती, ये विंध्याचल है, ये सतपुड़ा है, तो ये क्रम हो गया, ये विंध्याचल, विंध्याचल, सतपुड़ा। तो इसमें नर्मदा और ताप्ती के मध्य पूछे तो हम कहेंगे कौन सा पर्वत आएगा? सतपुड़ा आएगा। यानी विंध्याचल और या नर्मदा ताप्ती के मध्य जो पर्वत है वो कौन सा होगा? सतपुड़ा। और इन चारों का क्रम तो हमें याद रखना है, सबसे पहले विंध्याचल, विंध्याचल के बाद में नर्मदा, नर्मदा के बाद में सतपुड़ा, विंध्याचल के देखो सबसे उत्तर में हम कहते हैं विंध्याचल, विंध्याचल के दक्षिण में जो है वो कौन सी नदी है? नर्मदा। नर्मदा के दक्षिण में जो पर्वत श्रृंखला है वो है सतपुड़ा, सतपुड़ा के दक्षिण में है ताप्ती नदी। तो ये जो क्रम है ये हमें मुख्य रूप से याद रखना। आप सबको पता है कि नर्मदा और ताप्ती नदी जो है वो भारत में भ्रंश घाटी में बहने वाली क्या मानी जाती है? महत्वपूर्ण नदी मानी जाती है। और सतपुड़ा जो है ये कैसा पर्वत है? भ्रंशोत पर्वत है। देखो दोस्तों भ्रंशोत पर्वत जो है एक तो सतपुड़ा है और दूसरा कौन सा है? विंध्याचल है। जबकि भ्रंश घाटी में बहने वाली नदियों की बात करते हैं तो कौन सी आएगी? तो हम कहते हैं नर्मदा और ताप्ती आएगी। नेक्स्ट प्रश्न कि जहां पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलते हैं वहां निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियां अवस्थित है? दोस्तों अगर मैं कहूं ये ये हमारा दक्षिणी भारत, मैं यहाँ पे इस प्रकार से बना लेता हूँ, ये है। और यहाँ पे ये है पश्चिमी घाट और ये है पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट, और इनको जोड़ने वाली जो पर्वत श्रृंखला है इसे कहा जाता है नीलगिरी। नीलगिरी जो है वो पश्चिमी घाट को पूर्वी घाट से क्या करती है, जोड़ती है। दूसरी, नीलगिरी की सबसे ऊंची जो चोटी है दोस्तों, दादो बेटा, नीलगिरी की सबसे ऊंची जो चोटी है वो दादो बेटा, या हम कहें कि पश्चिमी घाट का अग्रिम विस्तारित रूप है वो कौन सी है, नीलगिरी। और पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी कहे तो दादो बेटा आएगी। दोस्तों अगर हम कहें दादो बेटा नीलगिरी में, तो उसके दक्षिण में एक पर्वत श्रृंखला है जिसका नाम है अन्नामलाई, अन्नामलाई पर्वत श्रेणी। और अन्नामलाई पर्वत श्रेणी जो है इस पर दक्षिणी भारत की सबसे ऊंची जो चोटी है, कौन सी है दक्षिणी भारत की सबसे ऊंची चोटी? दक्षिणी भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी इस अन्नामलाई पर्वत श्रेणी पर है और इसका नाम अन्नाईमुडी। अन्नाईमुडी जो है वो पूरे प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची, और जबकि इसके दक्षिण में जो है उसे बोलते हैं कार्डोमम, उसको क्या बोलते हैं, कार्डोमम पर्वत श्रेणी, या इसे बोलते हैं इलायची। तो ये बातें हैं, ये हमें क्या करनी है, याद रखना। तो यहाँ पे जो उत्तर आएगा वो कौन सा आएगा, नीलगिरी पर्वत श्रेणी जो है वो पूर्वी घाट को पश्चिमी घाट से जोड़ती है और इसकी सबसे ऊंची चोटी जो है वो दादो बेटा है। इसके दक्षिण में जो है वो अन्नामलाई, और अन्नामलाई में प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी पाई जाती है जिसका नाम है अन्नाईमुडी। और दक्षिण भारत की, या हम कहते हैं भारत की दक्षिणतम जो चोटी है वो कार्डमम या इलायची पर्वत श्रेणी। नेक्स्ट हम बात करते हैं कार्डमम पहाड़ियां जिन राज्यों की सीमाओं पर स्थित है वह है। तो दोस्तों अगर मैं कहूं कि कार्डमम जो है वो भारत का दक्षिणतम है, तो दक्षिणतम में आप सबको पता है कि ये जो हिस्सा है यहाँ पे है और यहाँ पे इस प्रकार से है, तो मुख्य रूप से तमिलनाडु और केरला जो है इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। यानी केरल और तमिलनाडु की सीमा पर भारत की दक्षिणतम जो चोटी है वो क्या है, अवस्थित है। नेक्स्ट हम बात करते हैं निम्न में से कौन सा रेजिडुअल रेजिड्यूअल पर्वत श्रेणी का उदाहरण, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अभी तक हम बात करते आ रहे हैं कि रेजिडुअल पर्वत होता क्या है। अगर यहाँ पे देखें हिमालय, हिमालय जो है वो विश्व का सबसे नवीनतम वलित पर्वत है। हिमालय जो है वलित है। किलिमंजारो ज्वालामुखी और एंटीना जो है ये भी ज्वालामुखी।
हम कहें एंटीना सक्रिय है और किलिमंजारो है ये शांत ज्वालामुखी। तो हिमालय वलित पर्वत है और विश्व का सबसे नवीनतम नवीनतम वलित पर्वत माना जाता है। किलिमंजारो तंजानिया में है और एंटीना जो है भूमध्य सागर में अवस्थित है। और अरावली जो है ये अवशिष्ट अवशिष्ट पर्वत माने, और अवशिष्ट को क्या कहा जाता है? रेजिडुअल, रेजिडुअल पर्वत का। तो सही उत्तर क्या होगा? अवशिष्ट याद रखना, अवशिष्ट को इंग्लिश में रेजिडुअल पर्वत की श्रेणी दी जाती है। तो सही उत्तर होगा अरावली। नेक्स्ट हम बात करते हैं बेरन द्वीप अवस्थित है। तो बेरन द्वीप जो दोस्तों वो कहाँ पे अवस्थित है? तो सबसे पहले पता होना चाहिए है क्या। तो बेरन है एक सक्रिय ज्वालामुखी, सक्रिय ज्वालामुखी, और ये जो सक्रिय ज्वालामुखी ये भारत के अंडमान निकोबार द्वीप समूह में अवस्थित है। और हम कहते हैं एक भारत में नारकोंडम है, और ये जो है नारकोंडम ये शांत ज्वालामुखी माना जाता है, और ये भी कहाँ पे? अंडमान निकोबार द्वीप समूह। और अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है वो किस खाड़ी में? तो हम बोलते हैं बंगाल की खाड़ी में। अगर आपने भारत का मानचित्र देखा होगा तो ये भारत का मानचित्र है, और इस भारत के मानचित्र में ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, और यहाँ पे जो है वो बेरन जो है वो क्या है? द्वीप है। यानी बेरन द्वीप जो है या बेरन ज्वालामुखी जो है वो भारत के कौन से राज्य में, राज्य नहीं केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह में अवस्थित, और अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है वो बंगाल की खाड़ी में अवस्थित है। नेक्स्ट हम प्रश्न की बात करते हैं, लक्षद्वीप कहाँ पे अवस्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले लक्षद्वीप जो है ये जो है ये प्रवाल निर्मित द्वीप है। पहली बात आरपीएससी का बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, प्रवाल द्वीप यानी प्रवाल जो है वो दोस्तों समुद्र में सूक्ष्म द्वीप, सूक्ष्म जो जीव पाए जाते हैं और जब वो मरते हैं कैल्शियम आधारित, उन्हें प्रवाल कहा जाता है। प्रवाल या इसे बोलते हैं एटोल। एटोल निर्मित जो द्वीप है वो कौन सा है? लक्षद्वीप है वो एटोल है, इसे बोलते हैं प्रवाल, और प्रवाल का ही नाम मूंगा द्वीप। कौन सा द्वीप है? मूंगा जो है वो द्वीप माना जाता है। यानी लक्षद्वीप जो है वो मूंगा द्वीप है, एटोल या प्रवाल द्वीप है। कहाँ पे है? तो दोस्तों अगर हम बात करें, ये हमारा भारत का मानचित्र और यहाँ पे है लक्षद्वीप और यहाँ पे अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो ये तो बंगाल की खाड़ी है, और ये है अरब सागर, और दोनों मिलते हैं तो हिंद महासागर। तो अरब सागर जो है, इस अरब सागर में लक्षद्वीप अवस्थित है। तो यहाँ पे जो सही उत्तर होगा वो कौन सा होगा? अरब सागर होगा। नेक्स्ट जो हम बात करते हैं दोस्तों वह है पांडिचेरी या पुडुचेरी का क्षेत्र विभाजित पाया जाता है, यानी पुडुचेरी जो है वो भारत के कौन कौन से राज्य में? सबसे पहली बात, पुडुचेरी कितनी है? चार। पौंडीचेरी पुडुचेरी जो है वो कितनी है? चार। और ये जो चार हैं दोस्तों, एक तो है माहे। माहे जो है वो कहाँ पे? केरल में। माहे जो है वो केरल में है। दो हैं तमिलनाडु में। देखो मैंने बना ऐसे दिया लेकिन ये ऐसे नहीं है, तटवर्ती भागों पे है। तटवर्ती जो है इस तटवर्ती भाग पर पाए जाते हैं, यानी एक तो जो है वो यहाँ पे, और <clears throat> दूसरे जो याद रखने तमिलनाडु में, और एक जो है वो कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में। दोस्तों मैं कहूँ एक तो यमन जो है ये आंध्र प्रदेश में, दूसरा पांडिचेरी, पांडिचेरी या पुदुचेरी तमिलनाडु दक्षिण में है, और कराईकल, कराईकल जो है वो कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। तो चार है, पहला माहे, दूसरा यमन, तीसरा कराईकल और चौथा जो है वो पांडिचेरी या पुदुचेरी। तो हम कहते हैं कौन सा होगा? देखो दोस्तों, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र नहीं, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल नहीं है, तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश। सही ऑप्शन जो होगा वो कौन सा होगा? तीसरा तमिलनाडु में है, केरल में है, आंध्र प्रदेश में। और अगर बात करें तमिलनाडु में कितनी है? दो हैं, केरल में एक है, आंध्र प्रदेश में एक है। और माहे जो है वो भारत का सबसे छोटा क्या है? जिला है। माहे सबसे छोटा जिला है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, तो दोस्तों इतने हैं टोटल। ये जो प्रश्न है बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आने वाली प्रत्येक कंपटीशन एग्जाम में यहाँ से जो प्रश्न है वो पूछे जाएंगे। तो मैं आशा करता हूँ कि ये जो क्लास है आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आप जो है ये इस चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने जो दोस्त हैं उन दोस्तों को इसकी जो है वो लिंक शेयर कीजिए, ताकि वो भी जो है वो आने वाले कंपटीशन एग्जाम में अपनी सफलता जो है वो क्या कर सके, प्राप्त कर सके। तो दोस्तों आज की क्लास में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।